गाईज ये रात को मैं लेट नाइट सोया था एंड सुबह साथ वजे के अप्रोक्स मेरा निंद खुला तो मेरे दिमाग में ये चल रहा था कि कल साथ फ्रीफार का न्यू रैंक सीजन आया है तो एक बार रिजन चेक कर लेते हैं कि आखे रिजन पे कौन-कौन बंदे आये ह फिर गाईज इस सबसे पहले तो मैं गेम को पिन करता हूँ उसकी बाद मैं लेडर बूर्ड को पून के जाता हूँ and then फ्रेंट वाले section को किसे हो आप लोग वाई होप की बढ़िया होंगे and guys बढ़िया ही रहना guys जो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक एक क्लियर स्टेट्मेंट देता हूं कि इस वीडियो का मोटीव ना ही किसी को हेट देना है और ना ही किसी से मेरी दुस्मनी है मैं बस आपको रियलेटी बताने वाला हूं कि अभी के टाइम पे एक्चुल में फ्री फार कम्मिनेटी में क्या चल रहा है so guys जो बीना लेट किये वीडियो को स्टार्ट करते है गाई जबी टाइम सुबह का साथ बज रहा है और सीजन चेंज हुए मुश्किल से 14 गंटे भी नहीं हुए है अगर आप एक रैंग पुशर हो तो आपके अंदर का सबसे बड़ा सवाल कि आयूस भाई ने 14 गंटे के अंदर 7000 स्कोर कैसे किया आयूस भाई ने 14 गंटे में 200 से भी ज़्यादा मैचेज कैसे खेला क्या आयूस भाई का मैच 5 मिनट में खतम होता है and most important कि क्या आयूस भाई भी इस सीजन ग्लिच यूज कर रहे है and अगर आयूस भाई ग्लिच यूज कर वी दे हैं तो फिर वो कौन सा ग्लिच है एक मैच अगर 20 मिनट में खतम होता है तो फिर एक घंटे में 3 मैच फिर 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 आवर में मैक्सिमम अगर आप मैचेश खेलोगे तो भी 45 मैचेश ही होगा बड़ गयज यहां पर आयूस भाई ने नंबर आप मैचेश कितने खेले हैं तो 203 तो एपरोक्स मानो तो गाईज लगवग आयूस भाई ने 5 टाइमस मैचेश जादा खेला है और इसका मतलब तो यही होता है गाईज कि अगर आपका मैच 4 मिनट में खतम होगा तब ही आप 15 गंटे में 200 मैच खेल पाओगे अब गैडिना वाले आयूस भाई के ससुर जी तो लगते नहीं है कि उनका मैच 4 मिनट में खतम होगा और बांकी बंदो का मैच 20 मिनट में हाँ मानता हूँ आयूस भाई एक बड़े क्रियेटर है लगवग इंडिया के टॉप 5 क्रियेटर में उनका नाम जरूर आएगा मेरे को नहीं लग रहा कि इस ग्लीच के बारे में किसी को भी पता और मैं आपको वो ग्लीच इसलिए नहीं बता रहा था क्योंकि गाईज देखो अगर आप ग्लीच यूज करके रिजन पर जाओगे ना तो वहां से आपका नाम खराब होगा रिजन तो आप कर लोगे और महां से गाईज फिर मेरा नाम भी खराब होगा कि मैं सबको ग्लीच बताता हूँ सारे बंदे फ्यर रैंक पुस करते हैं और उसमें अगर कुछ ग्लीच वाले घुश जाएंगे तो मेरे को भी अच्छा नहीं लग रहा था इसलिए गाईज मैं आपको वो नूब लवी वा कि केड़ी देखोगे गाईज तो आप इनकी केड़ी 3 की है जबकि आपको इनके गेमपले के बारे में पता है कि अच्छी खासी केड़ी होनी चाहिए और सबसे बड़ा चीज जो गाईज मैं आपको नोटीस करवाने वाला हूँ कि आप अकर आयूस भाई का रिवाईव च इस जो को मैं साफ साफ और क्लियर बताता हूँ आप लोग भी इस ग्लीच को यूज कर सकते हो क्योंकि गाईज यह एंटी वैन ग्लीच है यह गरीना का ही एक फॉल्ट है इसलिए गाईज इस ग्लीच को यूज करने से आपकी आईडी भी बैन नहीं होगी और यह नया ग्ल इस ग्लीच करते हैं जब यह दस बंदे यह नहीं करते हैं लॉबी में ले जाने के बाद डिस्कौर्ड पे जो 10 बंदा एक्टीव रहता है उसमें से किसी एक का नाम लेकर बोलते हैं कि मैं अपने नेट को आफ कर रहा हूँ आप आईडी को रिकनेक्ट करों जैसे ही वह ब करते हैं और पर फ्रीफायर का क्लियर केज करते हैं और उसके बाद यह प्र एक से 10 बंदे आकटीव रहती है तो उसमें 18 स 19 मिनट का टाइम लगेगा तो जब तक दसवा बंदा को करेंगे यह काम तब तक पहले बंदे का गेम भी फिनिस हो चुका होगा तो आप खोदी सुचो गाइज कि अगर एक मैच में 48 के आसपास प्लस मिलता है एक मैच 20 मिनिट में खतम होता तो यहां एक मैच की टाइम पे 10 बंदे खेल रहे हैं मतलब 48 इंटू 10 480 प्लस मिलेगा सिर्फ 20 मिनिट में गाइज आप खुदी बताओ कि जिस क्रियेटर का पूरी कम्यूनिटी में इतना बरा नाम है और वो इतना घटिया काम करे गाइस मतलब मैं क्या बोलू यार आप में से भी बहुत सारे बंदों का इंस्पिरेशन होंगे यूज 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 वाई यूज भाई से यही कोशन रह रहे हो 7.5 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर है सुनिता जैसी बंदी अजुभाई को छोर के आपको भाई दे रही है अब चाहिए क्या आपको फ्रीफार कम्यूनिटी में नॉर्माल मस्ती करो अपने वीडियोस बनाओ यार क्या ही मतलब मतलब यह छोटा घटिया काम की ग्लीच यूज करके रिजन करना कितना मतलब किता बुरा लगता है यार पिछले 3-4 सीजन से कोई ना कोई ग्लीच चलते आ रहा है इसलिए पिछले 4-5 सीजन से कोई भी यूटूबर यानि भी वैच आपको रिजन पे देखने को नहीं मिल दा होगा टॉप 10, टॉप 20 में ग्लीच यूज करना सजेस्ट नहीं करता था बट अगर इतने बरे creator पूरे free fire community में ग्लीच यूज कर रहा है तो आप क्यों नहीं करोगे जब ID ban नहीं होगी तो आप भी यूज करो अगर आप लोगों में से किसी को भी उस ग्लीच को यूज करने में दिक्कात आती है तो फिर comment section में comment करो मैं उस ग्लीच का पूरा का पूरा hand cam ready करके ले आऊँगा एंड देन फिर बताऊँगा कि आपको उस ग्लीच को कैसे यूज करने वीडियो इंड करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से बता दूँँ वीडियो का मोटिफ किसी को हेट करना नहीं था बस रियलिटी क्या है मैं ये बता रहा था तो गाइस आई होब कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो शेयर करना मत बूलना थैंक्स पो वाचिंग कीप सपोर्टिंग मिलने गाइज इन एक्स्ट वीडियो में बाबाई चेक कियर लव यू ओल